बिस्मिल्ला रख्मान रहीम असलागतों विवर्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब खेरी सी होंगे मैं हूँ मैं इसे जिम्रान रेमेडी सेंटर्वू में आज बहुत ही अच्छी रेमेडी में लाई हूँ आपकी रेमेडी क्या आप इसे कहें के थ्री हैबिर्स आप के लिए बहुत ही अफेक्टिव है आई हो कि आपको बहुत पसंद आएगी इससे पहले कि यह रेमेडी स्टार्ट की जाए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें ताकि आपको मेरे लेटस्ट वीडियो मिल सकें जी तो आपन प्रेस करने हैं अपनी लाइफ में चेंज लेकर आना है सबसे पहली बात कि आपने बास्किट बॉल उसको खेलना है बास्किट बॉल आपके मसल्स को जो है स्ट्रेचिंग में लाएगी खोलेगी और आप एक्सराइस वाला आपका जो है यह इसका एक्सराइस भी होगी आपकी हाइट बहुत अच्छी ग्रोव होगी उसके लावा जंप लगाएं पहुं पर जमीन लगाकर जमीन पर रसी को भलांगे यह एक रॉबलम कोई मसला नहीं इसके साथ दीसरी हैपिट आपने यह अजमानी है कि आपने मुरब्बाजार में एक बास्का मुरबा होता है वो आपने लाजमी खाना है वो जितना मुरब्बी चाहे आप खाएं जितना इसली एक चमबर दो चमबर जो भी आप खाना चाहें इसली वो जरूर अपने रूटीन का हिस्सा बना ले इसके साथ आपने एक टिप भी में आपको दूंगे बहुत ही अच्छी है और आपने इन चीजों पर अमल करना है खेले कुदे खुश रहें पॉजिटिव सोचें बहुत ही अच्छा यह ग्रोथ वाले दिन जब होते हैं इस बच्चों की जानी यह 18 से 25 तक बच्चों की ग्रोथ हो सकती है उसमें आपने इन चीजों को मदे नज़र रखते हुए अपनी लाइ की इसका पाउडर बनाले नहीं आए इस पाउडरा को आपने रहत घूस मिल्क लेकर प्कान ने डालो यह उससे फांक नियुंव और से दूट को पी लें लेकर भी तो होगा को बहुत ही अच्छा है अच्छा प्र 20 मिलेगा क्योंकि मिलट्टी में जो है अल्ला ताला ने कुद्धी तोर पे ऐसे इंग्यूडेंस डालें कि जो बहुत ही आपकी हाइट की ग्रो के लिए बहुत ही मौसर किरदार अदा करेगा इसके साथ साथ सौफ की जो डीज है यानि कि सौफ जो है उसके जो है और कद्दू के बीच भी हाइट को इंक्रीस करने में बहुत मौसर किरदार अदा करते हैं जो सौंप है वो आपका खाना पीना हजम करेगी, सौंप में बहुत जादा अच्छी ऐसे इंग्रिडियंस हैं, कि जिससे आपका निजामी हजम जो है, वो हर्टीस को डाइजिस्ट करेगा, खाया पिया आप पर लगेगा, और इससे आपको अच्छी डैनिफिर्स जो है, इस है, उसमें आप तमाम इंग्रिडियंस लें, सनलाइट लास मी लें, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा अफेक्ट होगा, आई होब कि आपको मेरी रहमेटी पसंद आई होगी, दौा में याद,